सुमित, बहुत बहुत स्वागत है आपका CNN-News18 में। सबसे पहले तो बहुत बहुत बधाई कि आपने अपना टोक्यो का गोल्ड मेडल पेरिस में डिफेंड किया और इसी के साथ बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हम सभी देशवासियों का नाम रोशन किया।
थैंक यू सो मच भाई। और देखिए, आई थिंक ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है कि आ, हम एज अ डिफेंडिंग चैंपियन जा रहे हैं तो अपना हंड्रेड परसेंट दें। और काफ़ी अच्छा लगा टाइटल डिफेंड करके, वो भी एक न्यू पैरालंपिक रिकॉर्ड के साथ में। और काफ़ी अच्छी फीलिंग है कि हाँ हमने टाइटल डिफेंड कर लिया है और ये एक मोटिवेशन के रूप में भी मिल रहा है कि आने वाले टूर्नामेंट्स हैं जो उसमें और अच्छा परफॉर्म करेंगे।
जी, तो सुमित देखिए, ओलंपिक में गोल्ड जीतना एक बात होती है, बट अपने गोल्ड को डिफेंड करना दैट्स कंप्लीटली आउटस्टैंडिंग, राइट? आपने वो किया, उसके बाद आप देश वापस आए, तो अब ये कहना गलत भी नहीं रहेगा कि पिछले 20-25 दिन आपके लिए बहुत हेक्टिक रहे होंगे, क्योंकि आपने देश का नाम तो पेरिस में रोशन किया, बट अब जब वो देशवासियों का प्यार आपको मिल रहा है तो वो भी एक बड़ी अच्छी फीलिंग होती है। तो मैं आपसे ये जानना चाहूंगा कि पिछले 20-25 दिन आपके लिए कैसे रहे हैं?
बिल्कुल भाई, आ, का सबसे पहले तो पेरिस का मैं बताऊं कि पेरिस में आ, जब हमने टाइटल डिफेंड किया तो वहाँ पे पीएम सर से बात हुई और जितने भी लोग वहाँ पे आए हुए थे सभी ने इतना अच्छा सपोर्ट किया ड्यूरिंग द कंपटीशन।
जी।
और यहाँ पे आने के बाद में जब लोगों ने इतना मान सम्मान दिया, इतना प्यार दिया और कहीं ना कहीं उनको उम्मीदें थी मेरे से कि हाँ मैं टाइटल डिफेंड कर लूंगा, क्योंकि जिस तरह से मैं आर्टिकल्स पढ़ रहा था कि मोस्ट फेवरेट एथलीट्स जो अपने टाइटल को डिफेंड कर सकते हैं उनमें मेरा भी नाम था।
जी। हम्म।
तो काफ़ी अच्छा लगता है कि जब लोग आपसे एक्सपेक्ट करते हैं और जिस तरह से मेडल लेके आने के बाद में मान सम्मान मिलता है और मतलब बहुत कम टाइम मिला है मेरे को फैमिली के साथ में, अभी तक इवेंट्स ही चल रहे हैं और काफ़ी खुशनसीब हैं हम कि जिस मुकाम पे हम पहुंचना चाहते थे आज हैं उस मुकाम पे और फ्यूचर जनरेशन को मोटिवेट कर रहे हैं। और आ, बाकी मैं thank you ही बोल सकता हूँ जितने भी लोग मान सम्मान दे रहे हैं पूरे देश का। और आ, बस यही बोलूँगा कि कोशिश करेंगे कि आगे भी ऐसे ही आ, उनको प्राउड फील करवाएं और देश को गोल्ड मेडल दिलाएं।
नहीं, बिल्कुल, हम भी ये उम्मीद करेंगे कि हमारा और पूरे देश का सपोर्ट जो है आपके लिए बना रहे। और ये भी कहना चाहूँगा कि जब आप अगले ओलंपिक में जाएंगे, अभी हम 125 करोड़ की जनसंख्या है, तब तक ये और बढ़ेगी, तो आप बेफिक्र रहिए, ये सपोर्ट भी और बढ़ने वाला है। लेकिन अब मैं यहाँ पे थोड़ा नंबर्स की बात करूंगा कि टोक्यो में आपका जो गोल्ड मेडल वाला नंबर था वो था 68.55 मीटर जो आपने हिट किया था। 4 साल बाद पेरिस में इसमें बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट हुआ और इस चीज़ को आपने पेरिस में बल्कि 3 बार तोड़ा और 70.59 मीटर पे आप जाकर गोल्ड लेके आए।
तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि आगे आप इस चीज़ को और कैसे इम्प्रूव करना चाहते हैं, या अगर आपके दिमाग में कोई एक ऐसा डिस्टेंस है जिसको आपने चाहा है कि हाँ मैं इतनी दूरी तय करना चाहता हूँ, इस डिस्टेंस को हिट करना चाहता हूँ, उसके बारे में आप ज़रा बताइए।
देखिए भाई, नंबर्स की बात करें तो twenty twenty three Hangzhou Asian Para Games में 73 मीटर का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था मैंने।
जी।
हालांकि हम पेरिस में काफ़ी ज़्यादा थ्रो एक्सपेक्ट कर रहे थे 70 से, तो मतलब हम कोशिश कर रहे थे कि 74 75 मीटर के आसपास लगनी चाहिए थी वहाँ पे थ्रो, क्योंकि जिस तरह का हमने एफर्ट्स डाला था, जिस तरह की हम यहाँ पे तैयारी करके गए थे।
जी।
बट डिपेंड करता है कि डे कैसा है, आप वेदर कंडीशंस कैसी हैं, आपकी बॉडी किस तरह से उस वेदर में रिएक्ट कर रही है, या फिर आप थोड़ा बहुत लक भी बोल सकते हैं कि आपका लक कैसा है उस दिन।
एग्जैक्टली। हम्म।
आ, तो हालांकि काफी अच्छा टूर्नामेंट था, बट हम 75 मीटर के आसपास थ्रो एक्सपेक्ट कर रहे थे यहाँ पे। और लॉन्ग टर्म की बात करें तो हम कोशिश करेंगे कि लाइफ में कभी ना कभी, वेदर वो एल ए ट्वेंटी ट्वेंटी एट में हो या मतलब किसी भी कंपटीशन में, लाइफ में एक बार 80 मीटर जरूर टच करना चाहूंगा। कि मैं फील करना चाहता हूँ कि जब as a para athlete 80 metre कोई थ्रो करता है तो वो कैसा फील करता है, क्योंकि आज तक किसी ने की नहीं है। इवन 75 मीटर का मार्क भी ऐसा है कि कभी किसी ने हिट नहीं किया है।
जी।
तो कोशिश करेंगे कि पहले सबसे पहले तो 75 मीटर का जो बैरियर है उसको ब्रेक करें, क्योंकि जब मैंने पैरा एथलेटिक्स स्टार्ट किया था तो उस टाइम पे 59 मीटर का वर्ल्ड रिकॉर्ड था।
हम्म।
तो लोगों में ये होता है कि ये तो बहुत कम है यार, अभी 73 का है, तो अभी एक स्टैंडर्ड सा हो गया कि हाँ मतलब क्योंकि जितने भी एबल्ड एथलीट्स हैं वो समझते हैं कि 73 मीटर कितने परसेंट लोग अचीव कर पाते हैं एबल्ड में भी।
हम्म। सही बात है।
तो एक रिस्पेक्टेबल थ्रो के साथ साथ आई थिंक अभी टाइम आ गया कि एक लीजेंडरी थ्रो करे और अपनी लिमिट्स को, इवन वोल पैरा फैटर्निटी की लिमिट को पुश करें।
<laughs> जी। जी सुमित, आपने बहुत ही अच्छे से डिस्क्राइब किया अपने फ्यूचर गोल्स को और आगे आप क्या करना चाहते हैं। लेकिन जैसे कि आपने बोला कि जब आप पेरिस में गए वहाँ आपको है ना कॉम्पीट करने में भी बड़ा मज़ा आया, लेकिन मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि आपके गोल्ड जीतने का सफ़र टोक्यो 2020 में शुरू हुआ और उसके बाद फिर पेरिस में आकर आपने इसको डिफेंड किया। आई एम श्योर दोनों जगह माहौल में काफ़ी अंतर होगा और कई नई चीज़ें भी आपको सीखने को मिली होंगी। तो मैं इसी डिफरेंस के बारे में थोड़ा जानना चाहता हूँ आपसे।
भाई देखिए, टोक्यो में आ, मेरे को पहली बात तो कोई जानता नहीं था उस टाइम पे, तो बहुत कम आ, मेरे खास लोगों को जो बोल सकते हैं कि एक्सपेक्टेशन थी कि हाँ, या फिर जो मेरे को उस टाइम पे फॉलो कर रहे थे।
हम्म।
बट पेरिस में एक्सपेक्टेशंस बहुत ज़्यादा थी लोगों को, और टोक्यो में कहीं ना कहीं प्रेशर बहुत कम था, क्योंकि आ, पहला पैरालंपिक था आपका डेब्यू, आप पहले पैरालंपिक में खेल रहे हैं और उस टाइम पे कहीं ना कहीं मेरे को लगता है कि प्रेशर तो होता है, but as compare to going as a defending champion बहुत कम होता है।
जी।
तो क्योंकि हर चीज आपको एहसास दिलाती है कि आप एज अ डिफेंडिंग चैंपियन जा रहे हो, जिस तरह से लोग आपसे बातें करते हैं और जिस तरह से आपके कॉम्पिटिटर्स देखते हैं, इवन आपका चेस्ट नंबर जो जिसपे नाम लिखा होता है वो भी अलग कलर का होता है बाकी लोगों से। तो फॉर श्योर क्राउड कि टोक्यो में कोविड के चलते क्राउड नहीं थी, यहाँ पे स्टेडियम काफी भरा हुआ था और जैसे थ्रो स्टार्ट हो रही थी तो हूटिंग शुरू हो रही थी, तो वो काफी नर्वसनेस को और एड्रेनलिन रश को बॉडी में काफी बढ़ा रही थी उस टाइम पे।
हम्म।
बट आई थिंक लाइफ में one of the best experience रहा मेरा पेरिस में। टोक्यो में तो शांत था सब कुछ, जो आवाज थी वो माइक की थी क्योंकि ऑडियंस अलाउड नहीं थी वहां पे। बट पेरिस में मतलब बहुत ज्यादा शोर और बहुत ज्यादा अ, मतलब एक दूसरे को पुश कर रहे थे जिस तरह से, तो बहुत ज्यादा मजा आया पेरिस में कम्पीट करते टाइम।
जी जी।
बट प्रेशर भी आई थिंक उतना ही ज्यादा था आपकी बार टाइटल को डिफेंड करने के लिए, क्योंकि आज तक किसी ने किया नहीं था पहले।
हम्म।
अ, अवनी और मैं ही हूँ जिसने एज अ टाइटल डिफेंड किया है अब तक।
जी।
तो बहुत ज्यादा प्रेशर था और ये जब मेरे को पता लगा कि आज तक किसी ने भी टाइटल डिफेंड नहीं किया है तो और ज्यादा। बट जब अवनी ने टाइटल को डिफेंड कर लिया तो काफी मोटिवेशन मिली उससे कि हाँ जब अवनी कर सकते हैं तो हम भी कर सकते हैं। और अ, खुद पे विश्वास रखा और अ, हुआ टाइटल वहां पे डिफेंड, वो भी नए पैरालंपिक रिकॉर्ड के साथ में, तो काफी अच्छा एक्सपीरियंस रहा भाई।
जी, आपने कहा कि आप एक्साइटेड और नर्वस थे, एक्साइटेड हम भी थे, क्योंकि अक्सर ये होता है कि अगर कोई इंडियन एथलीट कम्पीट कर रहा है तो ये उम्मीदें होती हैं कि ना पोडियम फिनिश ज़रूर रहे। बट uh, मैं आपसे ये एक चीज़ जानना चाहूँगा कि जैसे आपने 2020 में गोल्ड जीता और उसी को डिफेंड किया पेरिस में जाकर 2024 में, तो इस बीच में 2-3 साल का जो गैप रहा उसमें आपने तैयारियां कैसे की, अपने स्किल्स को और बेटर कैसे बनाया, उसके बारे में थोड़ा बताइए।
अ, हम्म, देखिए भैया, जैसा हम ट्रेन कर सकते थे हमने हर एक वे में ट्रेन किया और प्रॉपर प्लान में चले थे हम। ऐसा नहीं है कि कुछ भी वर्कआउट कर लिया, कि हमें पता था कि किस टाइम हमें अपनी बॉडी की पीक निकालनी है, किस टाइम हमें लोड में रखना है बॉडी को।
हम्म।
बट ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री जब एशियन पैरा गेम्स के बाद में uh, मेरे को उससे पहले एक इंजरी थी, वो थोड़ी सी और बढ़ गई थी उस टाइम पे। तो मेरे को लगता है कि कहीं ना कहीं uh, उससे थोड़ा परफॉर्मेंस पे असर पड़ा है मेरी। और बट लास्ट में आते आते ठीक हो गई थी। अब पेरिस पेरिस तक तो वो काफ़ी ठीक थी, बट पेरिस में भी थ्रो के दौरान मेरे को कहीं ना कहीं थोड़ा फील हो रही थी वहाँ पे कि वो चीज़ मेरे को थोड़ा थोड़ा इफेक्ट डाल रही है।
अच्छा। हम्म।
बट नया कुछ ट्राई नहीं किया हमने, जो टोक्यो में हमने तैयारी की थी सेम ही उसी को थोड़ा लेवल अप करके, जैसे मैं स्ट्रेंथ कंडीशन स्ट्रेंथ वगैरह करता हूँ तो उसको ही थोड़ा लेवल अप कर दिया और टेक्निकल एस्पेक्ट को थोड़ा लेवल अप कर दिया। बट हम कोशिश ये कर, रखते हैं कि जो चीज़ एक्सपेरिमेंट हमने पहले कर लिए है हम उन्हीं चीज़ों पे रहे, कुछ नया एक्सपेरिमेंट ना करें। और जैसे कर भी रहे हैं तो ऑफ सीजन में ही करें। जैसे अभी मेरे पास में टाइम है तो हम कोशिश करेंगे कि अभी थोड़ा बहुत बॉडी पे न्यू एक्सपेरिमेंट करें। और बट उस टाइम पे मेरे को बैक टू बैक कॉम्पिटिशन खेलने थे। टोक्यो के बाद में 2023 में वर्ल्ड चैंपियन बना मैं, एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल आया, फिर 24 में फिर दोबारा से वर्ल्ड चैंपियन का टाइटल को डिफेंड किया, अभी पेरिस में टाइटल को डिफेंड किया।
जी।
तो बैक टू बैक कॉम्पिटिशन खेले हैं, बट अभी कोशिश करेंगे कि थोड़ा बहुत नया एक्सपेरिमेंट करें, क्योंकि अभी हमारे पास में टाइम है और जो मेजर कंपटीशन है उसको भी काफ़ी लंबा समय है।
हम्म।
तो पिछली तैयारी में तो हमने लेवल अप ही किया है, बट अभी ट्राई करेंगे कि कुछ नया देखें।
जी। अच्छा सुमित, थोड़ी टेक्निकलिटीज़ के बारे में भी बात करूंगा। मैं कहीं पढ़ रहा था कि आपका जो लैंडिंग फुट है, जो लेफ्ट वाला जो एम्प्यूटेटेड है, उसकी वजह से कई बार ऐसा हुआ है कि आपको अपना बॉडी बैलेंस करने में दिक्कत आई है। तो आगे जाते हुए आपको और भी कॉम्पिटिशन्स में कम्पीट करना है, तो उन चीज़ों को दिमाग में रखते हुए क्या आपने इस चीज़ को इम्प्रूव करने के बारे में कुछ किया है या करने की सोच रहे हो?
आ, बिल्कुल है भाई। आ, जैसे आ, जैसे मैंने बताया कि मैं पेरिस को लेके वाकई में बहुत ज़्यादा सीरियस था। हमने एशियन हंजाउ एशियन पैरा गेम्स से लेके ऑलमोस्ट टेन किलो वेट कम किया है, तो आई थिंक उसके हिसाब से भी थोड़ा अलाइनमेंट चेंजेस करने पड़ेंगे हमें।
अच्छा।
आ, वो बहुत ही टेक्निकल एस्पेक्ट होते हैं, अलाइनमेंट कैसा जा रहा है आपका पैर का, या फिर आपके पैर की फिटिंग कैसी है। और आ, कोशिश करेंगे कि उस बैलेंस को जितना हम इम्प्रूव कर सकें और भी बैलेंसिंग एक्सरसाइज से, या वैसे ग्राउंड पे जितना टाइम उसको देंगे हम।
अच्छा।
आ, आ, और जैसे मेरी पूरी टीम है, जैसे मेरे पास में प्रोस्थेटिक प्रोस्थेसिस्ट है मेरा, और उनके साथ में मिलके बैठ के जो जो चीज़ मैं फील कर पा रहा हूँ, जो जो कमियां मेरे को फील हो रही है, आई थिंक उनको बताऊंगा अभी, तो फॉर श्योर वो मेरी इस चीज़ में हेल्प कर पाएंगे। बट एक चीज़ मैं बहुत दावे के साथ में कह सकता हूँ कि अभी काफ़ी इम्प्रूवमेंट बाकी है और हम अपनी तरफ से पूरी ट्राई करेंगे इम्प्रूव करने के लिए आगे टूर्नामेंट्स में।
जी बिल्कुल सुमित, और हमारी सबकी शुभकामनाएं आपके साथ है कि आप और अच्छा करें, इम्प्रूवमेंट करते रहें। लेकिन इम्प्रूव करना और है ना, खुद से कम्पीट करना, अपने आप को बेटर करना, इन सब चीज़ों के लिए जज्बे की ज़रूरत होती है। और इसी बात पे मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि मैंने आपकी मदर निर्मला देवी जी का एक इंटरव्यू कहीं पढ़ा था और उन्होंने उस इंटरव्यू में ये कहा था कि सुमित का वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ने का जो जुनून है वो भी उसके पिताजी के जुनून से ही आया है। इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मेरी मदर जो है उन्होंने time to time time to time जिस तरह से मेरे को मोटिवेट किया है, कभी भी मेरे को as a differently abled person होने का एहसास नहीं दिलाया। इवन एक्सीडेंट के बाद में भी जैसे मेरे से पहले काम लेते थे खेतों में, ऐसे ही <laughs> बोलते थे कि चलो खेत में काम करो।
जी। हम्म हम्म।
तो क्योंकि उन्हें पता है कि सिंपैथी देने से या फिर एज अ बेचारा बनाने से इसको कुछ नहीं होगा, इसको खड़ा होना ही पड़ेगा एक ना एक टाइम के बाद में। तो बट जिस तरह से उन्होंने टाइम टू टाइम सपोर्ट दिया अपना जितना उनसे हो सकता था, वेदर वो फॉरेन ट्रेनिंग में फाइनेंशियली एक्सपेंस की बात आई या कभी भी मेरे को किसी भी चीज़ की जरूरत हुई, उन्होंने कभी भी मना नहीं किया। इवन एक्सीडेंट के बाद में भी जैसे कुछ लोग बोल देते थे कि अभी तो पढ़ लिख लेगा, थोड़ा बहुत नाइन टू फाइव जॉब कर लेगा, बट उन्होंने बस एक ही बात बोली कि तू लाइफ में जो भी कर खुश रह, और ये टाइम जो है ये दोबारा नहीं आएगा बाय चांस, और मन में मलाल नहीं रहना चाहिए कि बाय चांस ये चीज़ मैं कर लेता उस टाइम पे या ये डिसीजन ले लेता तो हो सकता है आज किसी और मुकाम पे होता। तो उनकी ये बातें हैं जो मतलब उनको थोड़ा हटके बनाती हैं।
जी।
और जिस तरह से एज अ फादर मदर दोनों का रोल प्ले किया उन्होंने लाइफ में, तो मैं जो कुछ भी हूँ आज उन्हीं की वजह से हूँ।
ये बहुत अच्छी बात बताई सुमित आपने, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं एक आपके अच्छे दोस्त नवदीप का जिक्र करना चाहूँगा। अभी कुछ दिन पहले उनका एक वीडियो वायरल हुआ था एक पॉडकास्ट में से, जब वो कह रहे थे कि जो पैरा एथलीट्स होते हैं उनको जज्बा आता है लोगों के तानों से। जब एक नॉर्मल इंसान उनको किसी लायक नहीं समझता, उनको ताने देता है, उनका मजाक उड़ाता है, तब वो जज्बा आता है कुछ कर दिखाने का, देश का नाम रोशन करने का। और जिस तरीके से अभी चीज़ें बदल रही हैं, हमारे पैरा एथलीट्स देश के देश में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी जाके हमारे भारत देश का नाम रोशन कर रहे हैं, तो इस बारे में आपका क्या कहना है?
बिल्कुल, देखिए जिस तरह से पिछले कुछ सालों में पैरा स्पोर्ट्स को लेके अवेयरनेस बढ़ी है, लोग सपोर्ट कर रहे हैं। और नवदीप की बात करूं मैं तो नवदीप एक बहुत ही हम्बल और डाउन टू अर्थ लड़का है, बच्चा तो नहीं कहूंगा मैं उसे <laughs> बट हाँ, उस उसने जो जो फील की है, क्योंकि आ, मैं उसके साथ में दो साल रहा तो काफ़ी ज़्यादा टाइम होता है दो साल, तो जो जो चीज जो जो चीज़ें उसने फेस की उस टाइम पे, जो लोग उसका मजाक उड़ाते थे, और जिस तरह से उसने इवन पैरालंपिक गोल्ड के बाद में भी एक ड्वार्फिज्म के मुद्दे को उठाया है, तो वो बहुत हिम्मत चाहिए उस मुद्दे को उठाने के लिए और फॉर श्योर इस जो मुद्दे को उसने उठाया है और फॉर श्योर कि जितने भी ड्वार्फ लोग हैं हमारे बीच में उन्हें ताकत मिलेगी और उन्हें भी एक रिस्पेक्ट की नज़र से देखा जाएगा।
जी।
इवन होल पैरा फैटर्निटी की जिस तरह से वो मेहनत कर रही है और एक तरह से प्रूव करने में लगी है खुद को, तो इससे बहुत लोग को as a inspiration by chance, जैसे मैं अपनी बात करूं तो जो भी एम्पुटेड एम्पुटेड लोग हैं उन, उन्हें काफ़ी मोटिवेट मिलती है मेरी वीडियोस देखने से। मैं काफ़ी सारे मैसेजेस रिसीव करता हूँ सोशल मीडिया पे कि भाई मेरे साथ में भी ऐसा हो गया, बट आपको देख के मेरा दुख नाइन्टी परसेंट कम हो गया है, या फिर मेरे को भी आप जैसा बनना है। तो ये सब चीज़ें होती है जो काफ़ी इंस्पायर करती है, उन्हें ही नहीं हमें भी इंस्पायर करती है कि हाँ हम सोसाइटी के लिए और ह्यूमैनिटी के लिए बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो काफ़ी खुशी है और जिस तरह से लोगों में अवेयरनेस बढ़ रही है तो आ, मतलब सही चल रहा है सब कुछ। हर एक चीज को होने में टाइम लगता है और काफी अच्छे से प्रोग्रेस कर रहा है हर कोई, तो काफी खुशी है उस चीज को देख के।
जी। जी ज़रूर। और सुमित, क्योंकि वक्त की कमी है तो ये मेरा आखिरी सवाल होगा। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि नीरज चोपड़ा, वो भी एक देश के आइकन है, उन्होंने भी टोक्यो में गोल्ड मेडल जीता था। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि क्या आप उनसे कांटेक्ट में हैं, आप लोगों के बीच में, क्योंकि आप दोनों सेम स्पोर्ट खेलते हैं, तो प्रेशर को कैसे हैंडल किया जाए, इस गेम में कैसे आगे बढ़ा जाए, कुछ इस तरीके की बातें आपकी और उनके बीच में होती हैं?
अ, हाँ भाई, नीरज भाई से रेगुलर बातें हो जाती हैं और अभी भी मैं जस्ट थोड़े एक दो दिन पहले मुंबई में मिला था उनसे और तब भी हमने गेम से रिलेटेड,
जी, आप लोगों की फोटो भी सोशल मीडिया में वायरल हो रही थी।
हाँ मैंने फोटो पोस्ट की थी वो, और नीरज भाई ने स्टोरी पे डाली और मतलब बातें होती रहती है हमारे बीच में, बट जब भी मिलते हैं गेम की बातें होती हैं और कैसे एक दूसरे को बाई चांस कमियां लगती हैं या फिर थोड़ा बहुत मोटिवेट कर सकते हैं एक दूसरे को या सलाह दे सकते हैं कोई, तो गेम के बारे में ही बातें होती हैं कि गेम कैसे एक दूसरे का इम्प्रूव करवाया जाए और कैसे हम आगे बढ़ सकते हैं।
Thank you so much Sumit आपके समय के लिए। हम उम्मीद करते हैं कि आप जिस कंपटीशन में भी जाएं अपना हर रिकॉर्ड खुद ही तोड़ें और एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट करें। आपके फ्यूचर के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए। Thank you.
Thanks a lot.
Thank you so much भाई, थैंक यू सो मच.